आप सभी लोगों ने मनोज बाजपेयी का नाम सुना होगा और आप कह सकते हैं कि एक बॉलीवुड के सफल अभिनेता हैं। और वैसे हमारे देश का ये दुर्भाग्य कहिए आप लोग कि राजनीति का क्षेत्र हो या फिर बॉलीवुड का क्षेत्र हो, फिल्मी दुनिया का क्षेत्र हो, आप तभी सफल हो पाते हैं। आपको तभी आप देखिए कि सफलता मिलती है जब आपकी यहाँ पहुँच हो, आपके दादा परदादा कोई ना कोई आप देखिए फिल्मी क्षेत्र से जुड़ा हो या राजनीति क्षेत्र से जुड़ा हो। लेकिन ऐसे कम ही लोग होते हैं जो अपनी दम पर, अपने संघर्ष के बल पर इन क्षेत्रों में आप देखिए अपना झंडा गाड़ पाते हैं। और आप सभी जानते हैं उनमें से एक हैं मनोज बाजपेयी। और आप लोगों ने मनोज बाजपेयी की कई मूवियाँ भी देखी होंगी और कई सीरियल भी इनके देखे होंगे। और अभी हाल ही में ये चर्चा में है, इन्होंने आप देखिए हिंदू मुस्लिम का जो माहौल देश में बना हुआ है इस पर एक कविता लिखी हुई है या कविता इन्होंने गाई हुई है। और आप देखेंगे दो मिनट की कविता काफ़ी वायरल हो रही है इनकी। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे कि आखिर मनोज बाजपेयी का किस तरह से संघर्ष रहा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बिहार के एक छोटे से गांव में इनका जन्म होता है और अपनी दम पर ये बॉलीवुड में आते हैं और अच्छा सफल भी रहते हैं। मैं तो सफल ही मानता हूं, आपकी स्क्रीन के सामने दिख भी रहे हैं आपको। तो अभी इनकी कविता जिसके कारण ये वायरल हो रहे हैं, ये कहते हैं, मनोज बाजपेयी कहते हैं कि भगवान और खुदा आपस में बात कर रहे थे, मंदिर और मस्जिद के बीच चौराहे पर मुलाकात कर रहे थे। ये हाथ जोड़े हुए हो या फिर दुआ में उठे, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई मंत्र पढ़ता तो कोई नमाज पढ़ता है। और मुझे लगता है कि आप देखिए कि कोई भी धर्म, अगर आप लोग धर्म के अच्छे परिचित हैं और आजकल के दिखावा वाले धर्म गुरुओं से दूर रहते हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोग बेहतर काम कर रहे हैं। और ऐसा कोई भी धर्म देखिए लड़ना, किसी दूसरे के धर्म से नफरत करना नहीं सिखाता है। हर धर्म आप देखिए कि इंसानियत की बात करता है, मानवता की बात करता है। लेकिन हमारे देश की विडंबना कहिए, दुर्भाग्य कहिए कि अपनी राजनीतिक रोटियां सेंकने के लिए हर वो किसी भी धर्म के नेता हों, वो अपने लोगों की बलि देते रहते हैं, अपने लोगों को एक तरह से मुसीबत में डालते रहते हैं। अगर हम लोग मनोज बाजपेयी की बात करें तो इनका वास्तविक नाम मनोज बाजपेयी है और इनका जन्म 23 अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर में होता है। इनका जन्म होता है बेलवा, जिला पश्चिम चंपारण, बिहार में इनका जन्म होता है। एक बार आप लोग बिहार को देख लीजिए, आप देखेंगे कि आपको बिहार दिख रहा होगा। पटना इसकी राजधानी है, उत्तर प्रदेश लगा हुआ है, झारखंड लगा हुआ है, पश्चिम बंगाल लगा हुआ है और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा सीना सीमा नेपाल से लगती है।
और इनकी अगर हम लोग पिता की बात करें तो राधाकांत वाजपेयी इनके पिता का नाम, और जो पेशे से एक किसान, क्या है, किसान थे। और पत्नी की बात करें तो समाना सबाना रजा और नेहा इनकी पत्नी का नाम है, जो अभिनेत्री है। इनकी एक बेटी है आओ नायला, इनकी बेटी का नाम है। इनकी ये अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो खीस्त राजा, राजा हाई स्कूल बेतिया पश्चिमी पश्चिम चंपारण से अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं। उसके बाद आगे की शिक्षा सत्यवती वती कॉलेज दिल्ली से, रामजस कॉलेज दिल्ली से अपनी आगे की शिक्षा पूरी करते हैं। इतिहास नाटक में स्नातक किए हुए हैं। क्या किए हुए हैं? स्नातक किए हुए हैं। और व्यवसाय से आप सभी जानते हैं कि इनका काम अभिनेता है, एक्टर हैं और एक्टिंग करते हैं। उन्होंने एक नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में दाखिला के लिए गए और उन्हें रिजेक्ट कर दिया और इस बीच तीन बार नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में शामिल होने की कोशिश की, पर हर बार उन्हें रिजेक्ट ही सुनने को मिला। इसके बाद वो अपने दोस्त की सलाह पर वेरी ड्रामा स्कूल से एक्टिंग थिएटर करना शुरू कर दिया और अब आप देखते हैं अच्छी खासी पहुंच बना चुके हैं। मनोज बाजपेयी की आप देखेंगे तो मनोज बाजपेयी ऐसा माना जाता है कि एक इन्होंने पहली शादी किसी और से की हुई थी। कहते हैं कि पहली शादी दिल्ली के किसी लड़की से की थी, लेकिन ये रिश्ता ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सका। बाद में उन्होंने तलाक दे दिया था। इन दोनों के बीच अलग हो गए थे दोनों, ठीक है। अगर हम लोग मनोज बाजपेयी की फिल्मी कैरियर की बात करें और जिसके कारण हम लोग आज उनके बारे में पढ़ रहे हैं, उनके बारे में जानने की दिलचस्पी रहती है। मनोज बाजपेयी ने अपने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत शेखर कपूर के निर्देशक में बनी फिल्म बैंडिट क्वीन से बैंडिट क्वीन से वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में आई थी। इस फिल्म में उन्होंने एक डाकू के छोटे किरदार में नजर आए थे। इन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे में स्वाभिमान टीवी धारावाहिक से अपने टीवी पर डेब्यू किया और उन्नीस सौ अंठानवे में राम गोपाल वर्मा डायरेक्शन में बनी फिल्म सत्या के भीकू म्हात्रे के किरदार में उन्हें फिल्म जगत में एक नई पहचान मिली और आप देखेंगे कि इस नाम से इन्हें काफी चर्चा में भी आए उस समय। मनोज बाजपेयी को इस फिल्म के लिए नेशनल अवार्ड भी मिला था और 1999 में आई फिल्म सूल के समर समर प्रताप सिंह के किरदार में नजर आए थे और ये फिल्म मनोज की फिल्म फिल्म करियर की टर्निंग पॉइंट भी साबित हुई। सूल में किए गए बेहतरीन किरदार के लिए उन्हें फिल्म फेयर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। जब उनका करियर समाप्त होने के कगार पर था तब 2010 में प्रकाश झा की फिल्म राजनीति राजनीतिक में उन्हें काम करने का मौका मिला। राजनीति आप सभी लोगों ने मूवी देखी होगी, अगर नहीं देखी तो बहुत अच्छी मूवी है, देखिएगा।
इस फिल्म में वो वीरेंद्र प्रताप के किरदार में नजर आए थे और इस दमदार भूमिका के चलते उनकी फिल्म, फिल्मी करियर को एक नई मोड़ मिली और उसके बाद तो उन्होंने कई हिट फिल्मों की झड़ी लगा दी। और उन्हीं फिल्मों में एक 2012 में आई फिल्म गैंग ऑफ वासेपुर में भी सरदार खान के किरदार में दिखे थे। और आज हमारे देश के कई बच्चों बच्चों के आप देखिए मुँह पर गैंग ऑफ वासेपुर के डायलॉग याद है उन्हें और हर कोई किसी ने देखी होगी। फिर आप देखेंगे 2016 में आई फिल्म तांडव के लिए उन्होंने उन्हें फिल्म पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए सम्मानित किया गया था। और इन सब के अलावा और भी कई हिट फिल्में जैसे गैंग ऑफ वासेपुर सीजन 2, तेवर, सत सत्यमेव जयते, बागी टू, नाम शबाना, 2021 में आई फिल्म मुंबई सागा में भी ये शामिल हैं। अगर टीवी करियर, टीवी करियर की बात करें तो मनोज बाजपेयी ने अपनी टीवी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में आई टीवी सीरियल स्वाभिमान से की थी और आगे 2001 में टीवी सीरियल इनकाउंटर में भी वह अभिनय करते दिखे हैं। उसके बाद आप देखेंगे 2005 में टीवी सीरियल कम या ज़्यादा में भी इन्होंने काम किया है। मनोज का टीवी करियर इन्हीं कुछ शो के साथ सिमट सा गया और वेब, वेब सीरीज भी इन्होंने कई निकाली हुई हैं। मनोज बाजपेयी फिल्म, फिल्म में दमदार अभिनय के लिए जाने जाते हैं। वो के टीवी सीरियल भी कर चुके हैं और इस बीच वो वेब सीरीज में भी अपना एक्टिंग के हाथ आजमाए इन्होंने। और मनोज बाजपेयी ने मिर्जापुर से अपने वेब सीरीज की शुरुआत की और जिसमें वह बेहतरीन अभिनय के लिए काफ़ी काफ़ी चर्चा में रहे। उसके बाद आप देखेंगे सीक्रेट गेम 2 में भी उन्होंने काम किया हुआ है। लेकिन Manoj Bajpayee web series the family man में किए गए बेहतरीन भूमिका के चलते मनोज बाजपेयी को दोबारा द फैमिली मैन सीजन 2 में काम करने का मौका मिला। द फैमिली मैन उनकी ओटीटी प्लेटफॉर्म की सबसे बेहतरीन वेब सीरीज श्रृंखला रही है। और इनके काम के लिए अगर आप सभी जानते हैं कि आप अच्छा काम करते हैं तो आपको कई पुरस्कार भी मिलते हैं। फिल्म फेयर आप देखेंगे सन 2000 में इन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुना गया। 1999 में आप देखेंगे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुना गया फिल्म फेयर। जी सीने अवार्ड 1999 में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता रहे। स्क्रीन अवार्ड 1999 में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का पुरस्कार मिला। नेशनल फिल्म अवार्ड सन 2000 वर्ष सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के रूप में चुने गए। फिर आप देखेंगे स्पेशल ज्यूरी नेशनल अवार्ड 2003 में मिला। फिल्म फेयर क्रिटिक अवार्ड 2016 में मिला। पद्मश्री से अवार्ड से भी सम्मानित किए जा चुके हैं 2019 में। 2021 में फिल्म भोंसले के लिए नेशनल अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। और इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी है, उस विवाद के कारण भी ये काफ़ी चर्चा में रहे हैं। तो उन्होंने आमिर खान की फिल्म दंगल में काम करने से मना कर दिया क्योंकि उन्हें अपनी भूमिका पसंद नहीं आई थी। और फिल्म चौक एंड डस्टर की निर्माता जूही चावला ने मनोज बाजपेयी को फिल्म से निकाल दिया और उनकी जगह ऋषि कपूर को ऋषि कपूर को क्विज मास्टर का रोल दिया, क्योंकि उन्हें लगा मनोज बाजपेयी इस रोल के लिए फिट नहीं थे। और आप देखिए एक सीधा सा बंदा, आप देखिए कोई बॉडी नहीं है, कोई आप देखते हैं कि ऐसा माना जाता है कि मूवियों में बड़ा बॉडी बिल्डिंग चाहिए, समझ रहे हैं आप लोग, तो इनके पास तो ऐसा कुछ नहीं है, फिर भी आप देखिए अपने किरदार के कारण काफ़ी चर्चा में रहते हैं और बहुत सारे लोग इन्हें पसंद भी करते हैं। गैंग गैंग ऑफ वासेपुर तो मैंने भी देखी हुई है, बड़ी गाली देते हैं, आप सभी जानते हैं। मिर्जापुर में भी आप देखेंगे। चलिए यही कहानी है इनकी, और किसी के बारे में जाननी हो तो बताइए, उसका नाम भी बताइए, उस पर भी हम लोग एक सामान्य चर्चा कर लेंगे, ठीक।